नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राज शिकारी। आज मैं आपके लिए 2008 की Hellboy सीरीज़ की दूसरी फिल्म लेकर आया हूँ। इसका नाम है Hellboy the golden army. अगर आपने इस फिल्म के पहले हिस्से को नहीं देखा है तो मैं चाहूँगा कि आप पहले हिस्से को ज़रूर देख लें, जिससे कि आपको इस सीरीज़ को समझने में आसानी रहे। तो बिना किसी देरी के मैं फिल्म की शुरुआत करता हूँ। फिल्म की शुरुआत में हमें Hellboy दिखाया जाता है, जो कि अभी एक लड़का होता है। उसके पिताजी उसे एक कहानी सुनाना शुरू करते हैं। वो कहानी होती है धरती की शुरुआत के समय की। कहा जाता है कि जब धरती की शुरुआत हुई थी तब धरती पे तीन प्रकार के जीव रखे गए थे। पहला तो मनुष्य, दूसरा गोब्लिन्स और तीसरे थे जादूगर। इन तीनों को मिलजुल के रहने के लिए धरती पे रखा गया था। मगर जो मनुष्य थे वो बहुत ही लालची प्रजाति थे, क्योंकि उन्हें सब कुछ चाहिए था और इसीलिए उन्होंने बाकी की प्रजातियों के साथ युद्ध की घोषणा कर दी, जिसके चलते उन्होंने जादूगरों को मारना शुरू कर दिया और जो गोब्लिन थे उनको भी मारना शुरू कर दिया, जिसके चलते धरती पे बहुत सारा खून खराबा हो गया। आखिर में जो कुछ जादूगर बचे थे उनसे आखिरी वाला गोब्लिन मिलता है और कहता है कि मैं तुम्हें एक आर्मी बना के दे सकता हूँ, अगर तुम्हें मनुष्यों को हराना है तो वो आर्मी तुम्हारी मदद करेगी। जादूगर के पास कोई और उपाय नहीं था, क्योंकि मनुष्य एक एक करके सबको ख़त्म कर रहे थे, इसीलिए मनुष्यों को रोकना जरूरी था, जिसके चलते जो जादूगर होता है वो गोब्लिन को उस गोल्डन आर्मी को बनाने का आदेश दे देता है। जिसके बाद जो गोब्लिन होता है वो दिन रात एक करके उस जादुई गोल्डन आर्मी को बनाना शुरू कर देता है। ये एक ऐसी रोबोटों की आर्मी होती है जिसके सामने कोई नहीं टिक पाता। इन्हें जो भी नुकसान पहुंचता है, जिसके बाद ये अपने आप ही अपने आप को ठीक कर देते हैं। यानी कि ये गोल्डन आर्मी एक ऐसी आर्मी है जिसे कोई भी नष्ट नहीं कर सकता। ये अपने आप को ठीक करने की काबिलियत भी रखती है, इसलिए। जिसके बाद इस गोल्डन आर्मी को कंट्रोल करने के लिए एक मुकुट बनाया जाता है, जिसको पहनने के बाद जो भी आदमी इसे पहनेगा वो उस गोल्डन आर्मी को कंट्रोल कर पाएगा। जिसके बाद जो जादूगर होता है वो उस मुकुट को धारण कर लेता है अपने सर के ऊपर और फिर गोल्डन आर्मी को मनुष्यों के सामने लड़ने के लिए भेज देता है। जिसके बाद जो युद्ध होता है उसमें बहुत सारा खून खराबा होता है, मनुष्यों को बहुत बुरी तरह मार दिया जाता है। जो रोबोट आर्मी होती है वो बहुत ही भारी पड़ जाती है मनुष्यों के ऊपर और ऐसे करके बहुत सारे मनुष्यों को ख़त्म कर दिया जाता है। आखिर में जो मनुष्य होते हैं वो शांति वार्ता काल की घोषणा करते हैं और जादूगरों के साथ मिलजुल के रहने के लिए मान जाते हैं। जिसके बाद होता यह है कि जो जादूगर होता है उसे दुख होता है इस बात का कि धरती पे बहुत सारा खून खराबा हो गया, जिसके चलते ऐसा आगे से ना हो, इसलिए जो जादूगर होता है वो उस मुकुट के तीन हिस्से कर देता है, जिससे कि जिससे भी उस आर्मी को फिर से जागरूक करना हो वो उस हिस्से को जोड़ेगा और जिससे कि वो मुकुट पूरा बन जाएगा और उस मुकुट से उस आर्मी को कंट्रोल किया जा सकेगा। मगर ऐसा होते हुए देखकर जो जादूगर का बेटा होता है वो दुखी हो जाता है, क्योंकि उसका मानना है कि धरती पे जादूगरों को पूरी स्वतंत्रता से रहना चाहिए, ना कि उसे मनुष्यों के साथ समझौता करके रहना चाहिए।
इस समझौते से जो जादूगर का बेटा है वो दुखी होता है और वो अपने परिवार को छोड़ के वहाँ से चला जाता है। जिसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि जो जादुई आर्मी होती है, गोल्डन आर्मी, उसे एक सीक्रेट जगह पे लॉक करके रख दिया जाता है, जिससे कि उसे कोई ढूंढ ना सके और उसका उपयोग ना कर सके। अब फिल्म शुरू होती है वर्तमान में। वर्तमान में हम उस लड़के को देखते हैं जो कि अपने परिवार को छोड़ के आ गया था, क्योंकि वो नाखुश था इस शांति समझौते से। वो एक एक करके उस मुकुट के हिस्से को जोड़ना शुरू करता है। पहला हिस्सा वो म्यूजियम के अंदर जाके चोरी करके ले आता है। दूसरा हिस्सा वो अपने पिताजी से मांगने के लिए जाता है, मगर उसके पिताजी उसे मना कर देते हैं, जिसके बाद वो उनकी हत्या कर देता है और वो मुकुट का हिस्सा ले लेता है। ये सब देखते हुए उसकी बहन उसे देख लेती है और फिर वो वहाँ से भाग जाती है अपना हिस्सा लेके। मगर होता ये है कि रास्ते में जो प्रिंसेस होती है, भागते भागते उसकी मुलाकात होती है एडम से। एडम एक समुद्री जीव है जो कि बहुत लंबे समय से जीवित है और वो अपने तरीके का एक इकलौता ऐसा आदमी है जो कि जिंदा है, जो कि Hellboy की टीम में काम करता है। वो प्रिंसेस से मिलता है और ये दोनों समझ जाते हैं कि इन्हें प्रिंसेस को सिक्योर रखना है। जिसके बाद एडम उसे अपने ऑफिस के पर लेके चला जाता है, जहाँ पे इन दोनों के बीच में बातें होती है और ये दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं। बहुत समय नहीं होता, मगर थोड़े समय के बाद जो प्रिंसेस का भाई होता है वो उसे ढूंढता हुआ वहाँ पे आ जाता है, क्योंकि ये दोनों जादूगर है और ये दोनों पता कर सकते हैं कि ये दोनों कहाँ पे है, क्योंकि ये दोनों एक ही परिवार के और एक ही माता-पिता की संतान है। इसलिए जो लड़का होता है वो अपनी बहन को ढूंढते हुए वहाँ पे आ जाता है। वहाँ पे Hellboy और प्रिंस की लड़ाई होती है, जिस लड़ाई में Hellboy की छाती में एक नुकीला भाला घुसा दिया जाता है।
Abe. Red, I'm so sorry, but they're late.
Red.
Liz.
Red behind you!
इसे घायल करने के बाद जो प्रिंस होता है वो अपनी बहन को वहाँ से लेके चला जाता है। जिसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि Hellboy की छाती में से उस नुकीले भाले को निकालने का प्रयास किया जाता है, मगर वो निकल नहीं रहा होता, उल्टा वो और अंदर चला जाता है, क्योंकि वो एक जादुई भाला है, उसे जितना निकालने का प्रयास किया जाएगा वो उतना ही अंदर चलता जाएगा, इसलिए वो लोग उसे नहीं निकालते। जिसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि जो एडम होता है उसे एक नोटबुक में से वो मुकुट का तीसरा हिस्सा भी मिल जाता है, जहाँ पे प्रिंसेस ने उसे छुपाया था। आगे के सीन में हम देखते हैं कि इन्हें एक प्राचीन नक्शा मिलता है, जहाँ पे कहा जाता है कि वो गोल्डन आर्मी को रखा गया है, जिसके कारण वो वहाँ पे चले जाते हैं। वहाँ पे उन्हें एक गोब्लिन मिलता है। वो गोब्लिन उन्हें रास्ता दिखाने के लिए मान जाता है, मगर वो कहता है कि Hellboy के छाते में जो चमकीली चीज़ है उसे वो चाहिए। जिसके बाद जो एलिजाबेथ होती है वो उसे कहते हैं कि तुम्हें मिल तो जाएगी वो चमकीली चीज़, मगर उसे निकालना कैसे है वो नहीं पता हमें। तो वो गोब्लिन उसे कहता है कि मैं तुम्हें एक रास्ता बताता हूँ जहाँ पे वो नुकीली चीज़ निकाल दी जाएगी और फिर तुम्हें उसे वो मुझे देनी पड़ेगी।
जिसके बाद ये लोग एक गुफा के अंदर जाते हैं। उस गुफा में इनका सामना मौत से होता है। मौत एलिजाबेथ से कुछ सवाल जवाब करती है और उससे कुछ नेगोशिएशन करती है। एलिजाबेथ उस नेगोशिएशन में मान जाती है अपनी मौत के बारे में कुछ डिस्कशन करके, और फिर जो मौत होती है सामने, वो उस नुकीली चीज़ को Hellboy की छाती में से निकाल देती है, जिसके बाद जो गोब्लिन होता है वो उसे लेके वहाँ से चला जाता है। आगे के सीन में हम देखते हैं कि उसी गुफा में Hellboy और एलिजाबेथ को मिल जाते हैं प्रिंस और प्रिंसेस। वहाँ पे हम देखते हैं कि जो एडम होता है उसने मुकुट का तीसरा हिस्सा अपने पास छुपा के रखा होता है, वो प्रिंस को देने के लिए आगे बढ़ा देता है। यह देख के बाकी लोग हैरान हो जाते हैं कि एडम ने झूठ क्यों बोला, मगर एडम ने झूठ इसलिए बोला था क्योंकि वो प्रिंसेस को बचाना चाहता था, क्योंकि वो अब उससे प्यार करता है, इसलिए उसने अपनी टीम वालों को इस चीज़ का नहीं बताया कि उसे तीसरा हिस्सा मिल गया है। जिसके बाद जो तीसरा हिस्सा है वो प्रिंस ले लेता है और उस मुकुट को जोड़ देता है और अपने सर पे पहन लेता है। जिसके बाद बहुत सारे रोबोट जिंदा हो जाते हैं और इनके बीच में लड़ाई शुरू हो जाती है। शुरू शुरू में तो ये लोग बहुत सारे रोबोटों को मार देते हैं, मगर आखिर में वो रोबोट अपने आप को फिर से ठीक कर देते हैं और फिर ये लोग समझ जाते हैं कि रोबोट के सामने ये ज़्यादा देर तक नहीं टिक पाएंगे। इसलिए जो Hellboy होता है वो कहता है कि मैं शैतान का बच्चा हूँ और इसीलिए मैं तुम्हें चैलेंज करता हूँ लड़ाई के लिए। कायदे के रूप से ये दोनों लड़ाई कर सकते हैं और दोनों में से जो हार जाएगा उसे वो मुकुट देना पड़ेगा और जो जीत जाएगा उसे वो मुकुट पहन लेना पड़ेगा। जिसके बाद Hellboy और प्रिंस के बीच में लड़ाई होती है जिसमें प्रिंस हार जाता है, जिसके चलते उसे वो मुकुट देना पड़ता है। मगर आखिर में जो प्रिंस होता है वो छलावे से एक चाकू निकालता है और Hellboy को मारने के लिए उसके पीछे जाता है। मगर तभी जो उसकी बहन होती है यानी कि प्रिंसेस, वो खुद को चाकू मार देती है क्योंकि उन्हें मरने के सिवाय कोई और विकल्प नहीं था इनके सामने। जिसके बाद प्रिंसेस तो मर जाती है, साथ में उसका जो भाई होता है वो भी मारा जाता है, क्योंकि ये लड़ाई ऐसे ही अंत हो सकती थी। जिसके बाद आखिर में हम देखते हैं कि जो गोल्डन आर्मी का मुकुट था उसे एलिजाबेथ अपनी आंख से पिघाल देती है, जिसके बाद सारे रोबोट बंद हो जाते हैं और अब इस आर्मी को कभी भी वापस जागरूक नहीं किया जा सकता क्योंकि जो मुकुट था उसे पिघाल दिया गया है। आखिर में हम देखते हैं कि जो Hellboy है और बाकी जो टीम मेंबर्स है एडम, एलिजाबेथ, वो लोग अमेरिका की सरकारी नौकरी छोड़ देते हैं और कहते हैं कि अब हम अपनी ज़िंदगी अपनी इच्छा से जीना चाहते हैं, और फिर वो अपने अपने बेच लौटा के वापस चले जाते हैं अपने रास्ते पे। जाते समय हम देखते हैं कि जो एलिजाबेथ है वो Hellboy से कहती है कि वो प्रेग्नेंट है और वो दो बच्चों को जन्म देने वाली है। ये सुन के Hellboy की आंखें फट जाती है और फिर ये फिल्म यहीं पे ख़त्म हो जाती है। तो आशा करता हूँ कि आपको ये फिल्म अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो में आपको कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। So it is me Raj Shikari signing off.